अगर आप लोग फ़ोनपे की मदद से किसी व्यक्ति के खाते में पैसा भेजना चाहते हैं, लेकिन आपको पता नहीं है कि कैसे भेजा जाता है तो मैं आप सभी को इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि कैसे आप फ़ोनपे की मदद से किसी व्यक्ति के खाते में पैसा भेज सकते हैं। तो इस वीडियो को बिना स्किप किए हुए देखना, तभी आप सही प्रोसेस जान पाओगे। तो बिना टाइम वेस्ट किए हुए चलिए वीडियो को करते हैं स्टार्ट।
तो इसके लिए आप सभी को अपने फ़ोनपे एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा और आपको यहाँ पर ट्रांसफ़र मनी पर आपको चार ऑप्शन शो हो रहे होंगे। एक एक तो है टू मोबाइल नंबर, आप किसी को मोबाइल नंबर से पैसा भेज सकते हैं। दूसरा टू बैंक यूपीआईडी और तीसरा टू सेल्फ अकाउंट और चौथा सेल्फ बैलेंस। तो आपको टू बैंक यूपीआईडी वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर जो प्लस वाला आइकन है इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आप किस बैंक के अकाउंट में पैसा भेजना चाहते हैं, जैसे SBI, bank of Baroda, Paytm, Airtel payment, तो आपको उस बैंक को सेलेक्ट कर लेना है। तो आपको उस बैंक को सेलेक्ट कर लेना है जिस बैंक के खाते में आप पैसा भेजना चाहते हैं। तो जैसे कि मैं स्टेट बैंक के खाते में पैसा भेजना चाहता हूं तो यहाँ पर स्टेट बैंक पर क्लिक कर दूंगा। अब यहाँ पर आपको उस बैंक का अकाउंट नंबर डालना है। तो आप जिस भी बैंक तो आप जिस भी बैंक को सेलेक्ट करेंगे आपको उसका अकाउंट नंबर डाल देना है। तो यहाँ पर मैं अपना अकाउंट नंबर डाल देता हूँ। अकाउंट नंबर डालने के बाद आपको नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप नेक्स्ट पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर थोड़ा सा लोडिंग लेगा। वह बैंक अकाउंट किसके नाम पर है, यहाँ पर आपको उनका नाम शो दिखाई दे रहा होगा। इसके बाद आपको प्रोसीड टू पे पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं, अब यहाँ पर आपको अमाउंट सेलेक्ट करना है कि आप कितना पैसा भेजना चाहते हैं। जैसे कि मैं इस खाते पर एक रुपये भेजने वाला हूं तो यहाँ पर एक रुपये सेलेक्ट करूंगा। अगर आपने अपने फ़ोनपे अकाउंट में दो तीन अकाउंट सेलेक्ट किए हैं तो आप यहाँ से चेंज भी कर सकते हैं कि आप किस बैंक अकाउंट से पैसा ट्रांसफ़र करेंगे इस वाले अकाउंट में। तो यहाँ से मैं बैंक ऑफ बड़ौदा खाते से पैसे कटवाऊंगा और इस वाले अकाउंट में पैसा भेजूंगा एक रुपये। इसके बाद आपको पे पर क्लिक कर देना है। पे पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको अपना यूपीआई पिन डालने के लिए बोला जाएगा, तो आपको अपना यूपीआई पिन डाल देना है। जैसे ही आप अपना यूपीआई पिन डालते हैं तो आपका जो पेमेंट है वो सक्सेसफुल हो जाएगा और जो पैसा है और जो पैसा है और जो पैसा है जिस व्यक्ति को आप भेजना चाहते हैं वो उसके खाते में चला जाएगा। इस तरह से आप फ़ोनपे की मदद से किसी व्यक्ति के खाते में पैसा भेज सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर जाएं।